और उसके पीछे मकसद सिर्फ मेरा एक है कि एडी की जाच हो रही है राउल गांजी सायोग कर रही है अब भार्ती जनता पार्टी के डिने में ताना शाही हिटलर की आत्मा समा गई है वो वही कर रही है जो से नहीं करना की लिए हमारे साथ मौझूद है कॉंग्विस के वरिष्ट नेता एवं राजसभा सांसद प्रमूत तिवावी जी सर आज आप लोग पदर्शन कर रहे थे आपको हाउस अरेस्ट कर लिया गया और कारकरताओं को बैरिकेटिंग लगा के रोग दी गई इस पे क्या कहेंगे और आगे क क्या यह जो लवाई है यह क्या आगे करें इसमें हम बिना अरोब लगाए मांग कर रहे हैं कि इजी से सयोग करने के लिए ही तो रहूल गंदी गया है हमने को इस्टे नहीं लिया को उससे बढ़वाया नहीं हम गया है जाते रहे हैं पर चार बड़े मुद्दे यह तो 90 कर का मुद्दा है राफेल इस्टील प्लांट पाकिस्तान का पावर प्लांट स्री लंका का और मेहुद चोक्सिकर जिसमें चारों बड़े मुद्दे हैं इसकी भी जाच तो हमारे साथ मौजूद थे वास्भा सांसद और कॉंग्रेस के वरिष नेता प्रमुत तिवारी जिन रजानी लखनों के सहकारिता भाउन में आयोजित निशाद पार्टी की महिला मोर्चा प्रदेश कमिठी की बाठक रखी गई थी जिसमें निशाद पार्टी के रास्टिय ध्यक्ष और क्याबनेट मंतरी डॉक्टर संजर निशाद मौजूद रहे वही उन्होंने प्रेस क साटी का पूरा नाम के लिए अब तब एगाउत से कहते जो राजनीत चäreकार हो मैलायं अब रह कहते जनम लेती段 से स्च्छि मी नाम दिये जाता है ले Fellows आता है को इझनको इस्षो कि सतंदारी बात आती है और इंके प्रद्यवहार की शेंता की बात आती है और अबने मंतरी को धनबाद के तरफ द्यान दिया और इन्होंने हमारे विवाग से मस्च मंत्राला में 60% महिलाओं के नाम से दे रखा और इन्हें सिक्षा स्वास्त रोजगार के लिए हमारे मच्वा कल्यार कोश के अपने बच्चों के लिए हमारे हाँ जो मस्वा कल्यार कोश है उसका उपयोग करो और उनके बच्चों के लिए राज्यमंतरी दिनेश प्रताप सिंग ने प्रेस कौंफरेंस की कौंफरेंस का मुख्य उदेश या खेती और किसानी की आय को बढ़ाना देना था ताकि किसानों को एक न्याय आयाम मिले पर बेरोजगारी का मुख्यों कि जानकारी हमको नहीं थी लेकिन हम कोशिस करेंगी कल ये प्रसासनिंग का बैठक हमारी है उसके बारे में पूछेंगे और नहीं होगा तो उसका कारवाई कराएंगे अगर जीन लोगों ने लापरवाई बढ़ती है निशी तोर्चन के इ पूछ बंडी की स्थापना हमारा बेवाई जुमी की नमाज के बाद रासधानी में महौल बिगारनी की कोशिश की गई वही अब उपद्रियों पर कारवाई की जा रही है वही इस मामले पर जब प्राइम टीवी के समधाता ने इस्पेक्टर चौकी से जौनकारी लिए त जब आला अधिकारियों से इस बात की जौनकारी लिगे तो उनका कहना है कि उनके संग्यान में नहीं है और अथाना आनकानी करते हुए नजर आये वही थोड़ी ही देर बाद पुलिस के कहने पर कुछ लोगों ने उन पोस्टरों को हटा दिया जुमेको नमाज को देश भर में हुई हिंसा के घटनाओं के विरोध में बजरंग दल के कई कारेकरताई कत्रित हुए और राज्टुपती को संबोधित एक ग्यापन सीएम प्रथम केवी सिंग को सौपा जिसमें उन्होंने हिंसा के घटनाओं को अंजाम देने वाले और उनके मास्टर माइंड पर कड़ी कारवाई और रासुका लगाया जाने की मांग की है कि संगठन की ओर से अपनी कट्पए मांगों को लेकर के ग्यापन दिया गया है जो कि कारवाई है यथा अस्तान पर पहुंचा है कि दो तीन सब्ताओं से एक मस्जिद के अंदर से निकलने वाली यह उनमादी जिहादी भीड जिससे देश का माहल खराब हो गया है और समाज के लोग उससे एक धहशत में आ रहे हैं उस सब के विरुद राश्पती जी के नाम एक ज्यापन दिया गया है कि ऐसे सारे लोग भारे पुलिस बल भी मौजूद रहा बता दे कानपूर में हुए पर्थराव के बाद अब जुनपत गाजियाबाद में भी पुलिस प्रशासन हाई अलेट बोर्ट पर देखा अधियाबाद के अंदर में आज फ्लैक मार्श रिकाला गया है खोडा कलोनी के अंदर में क्या संदेश दिया जा रहा है क्योंकि जो जुमे की नवाज में पहले जो कानपूर में हो चुका है उसके बाद साहरनपूर में कई ऐसी घटनाए देखने को मिली है जो नवजवा से भी संबाद किया है और लगातार कल ड्यूटी डिप्लाइमेंट के पहले सभी लोगों को ब्रीफ भी किया रहा है और ड्यूटी लगातार भ्रमणसील रहके पैनी नजर रखी जा रही है कि जो भी अराजक तक है उन्हें कत्ताई बर्दास नहीं किया जाएगा और बाकी जैसे कि कल दूमे की नमाज भी है और उसके बाद जो कहीं कहीं जगा पर इसे हाथ से देखने को मिलें क्या लगता है कि खोड़ा में किस तरह के संजेश पुली द्वारा दिया जा दोनों समाजों के जो मुजिज लोग है उनसे वारता की गई है ताकि वो समझाएं कि जाक इस्तिती हुने पर जो भी बिदिक प्रावधान उसकी तार्वाई करने में कि खबर अलीगर से है जोहां सरकार सेना भरती की प्रक्रिया बदलते हुए नियम को लेकर युवाव ने चमकर विरूत प्रदर्शन किया और अलग अलग जगहों पर यौवने सटकों पर उ प्रावधानी बढ़ति रुखी हुई है उसके देर साल हो गया दो साल होने वाले दो मिल्याव दो साल हो देहिंगी उसके वह बर्ती प्रक्राव प्लस एम ने एक नाया दसतरा और हमारे साम में रख लिए चार साल वाला इससे हमारा कुछ नहीं बढ़ती यह पहले से पर कराने के लिए मांगती और यह नई जो प्योड़ी है उसका विरुट था उमें दो ही मांगें तर यहापन ले लिए गया और शांदिपुन वापस लेगा किस तरीकी तो नारेबाजी या किसे खुद्म किया गे शात्रों कि नहीं कोई ऐसा विसे नहीं था उनका सांदिपुन था और वो सांदिपुन था हम लोगों किन्द्र सरकार की अगनीपत योजना के खिलाफ विरोध की आग बिहार से होते हुए गोड़क पुरा पहुची सी क्रमे सहजनवा कालेश्वर जीरो पॉइंट के पास छात्रों ने पैदल मार्च करते हुए विरोध प्रदर्शन कि चात्रों की मन्शा थी कि चक्का जाम करने की लेकिन पुलिस प्रशासन की मुस्तायदी के उज़े से सफल नहीं हो सके किंद्री सरकारद्वरा अजनवीर जोजना लागू की गई है इसके व्रोध में खालेश्वर चरह है पर कापी संख्या में इचातर रहता हो गया है उनको समझाव जाके और उनका जापन लेके उनको आपस कर देए गया तर किदनी के संख्या में इचातर थी लगभग जाड़ा से है जहां विदाला सक्षा बोर्ट की बार है वी कक्षा के परिक्षा परिडाम से जला सक्षा अधिकारी मुनेश चौधरी खुश नजर नहीं आए उन्होंने कहा कि हाला कि परिडाम पहले से बहतर आये हैं लेकिल इतने अच्छे नहीं है कि हम टॉफ थी में ज कि पीचे से थी में हमारा रिजल्ट एक्टी फोर पॉइंट पाइव नाइन परसेंट रहा है कि अबात कर दो कंपार्टमेंट के हमारे तेहरा सो सतानुए बच्चे हैं और जो पास हैं किलियर वह 11,730 बच्चे हैं और टोटल जो अपियर हुए हैं वह 13,860 बच्च्चे ह अबर संबल से जा शुक्रवार की नमाज से पहले प्रिशासन ने पूरी तरह से कमर कस लिया है भारी पलिस फोर्स के साथ शेहर में फ्लैग मार्च किया वह उन्होंने पलिस फोर्स को ब्रीफ करते हुए निर्देश दिये कि शेहर की फिज़ा बिगारने वालों के कि मातरा में पुलिस फोर्स संबल शेहर में तेनात किया गया है इसमें जो हमारे पास बाहर से फोर्स आई है उसको भी लगातार यहां पर रूट मार्च और यह गराकर शेहर की जो इस च्छि़ा जारा रहा रहा है यहां पर जो अपद्रवी तक तो हैं उनको चिन्नित किय गया है उनको कड़ा मेसेज पहले भी दिया गया है गर उनकी तरफ से कोई भी घड़ना करने की कोशिश की जाती है किसी भी तरह से कानून को अपने हाथ में लिया जाता है कुशामभी एक नवालिक ने बाइक का 45 रुपए का पुलिस चलान भरने के लिए 5 साल के बच्चे का कड़नाप कर लिया इसमें उसकी गर्ल्फरेंड ने भी उसका साथ दिया पुलिस ने जो मामले का खुलासा किया तो सभी हैरान रहेगा बुद्वार को प्रियाग राज के बैंक रोड स्तित एक घर से बच्चे को सही सलामत बरामत कर लिया साथिया पहरड करने वाले दो किशोर सही त एक नबालिक किशोरी को पकड़ लिया कबर फिरोजा बात से हैं जो बेसिक सक्षा बभाग के परिशदिय विद्याले 28 दन बाद खुले इस दोरान विद्याले के गुरुजनों ने पहले दिन चात्र चात्राओं को ठीका लगा कर फूल माला पहना कर और केक काट कर भाविस्वागत किया यह पूरे 28 दिन के बाद अब खुले हैं बच्चों को विद्याले में आकर बहुत ही स्थेज महसूस हो उनको एक अच्छा बातावरण मिले इसके लिए थोड़ा सा यह प्रियोग किया गया था कि विद्यालों को निर्देशित किया गया था कि पूरे खुले मंद से उनका स्वागत करें विविन प्रिकार की गतिवितियां स्कूल में संचाले कराएं जिससे बच्चों को एक अच्छा वातावरण स्कूल आकर महसूस हो और बच्च्चा इस बात के लिए मोटिवेट हो कि अब उसे प्रिशे दिन स्कूल आना है परिजनों का आईरोप है कि पुरानी रंजश को लेकर कुछ योकों ने उसकी गोली मारकर हत्या कर दी फिलाल परिजनों की तहरीर पर पुलिस से जाज शुरू कर दी है ये एक सजिन कुमार जी आये थे और जो हमारे पास आये थे तो प्रॉट डेट थे मतलब एक्सपायर हो चुके थे इनके सीने में गोली लगी हुई थी इनकी बोडी को हमने मोर्चिरी में रखवा दिया गया पुलिस को सूजना कर दिया इसमें कोई और गाहिल भी आया या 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 खबर गोंडा से है जाब वहनों से डीजल चोरी करने वाले ग्याइंग का भंडा फोड हुआ है और पुलिस ने तीन शातर चोरों के साथ 490 लीटर डीजल बरामद के आपको बतादे कि डीजल के साथ शातर चोरो कित्वाली नगर टीम को बड़ी सबलता हाथ लगी है डीजल चोरी करने वाले एक गैंग का परदापाश किया गया है इसमें तीन लोगों को गिरफतार किया गया है और इनके पास से बारी मात्रा में प्लास्टिक के जर्कन साथ प्लास्टिक के जर्कन जिसमें करी पांसो लिटर चोरी का डीजल है दो गाड़िया बरामत की गई है और जो इंस्ट्रुमेंट ही इस्तिमाल करते थे गाड़ियों खोलने के लिए कबर अलीगर से जा कस्बा चर्रा के वैपारियों ने बजार बंद कर चर्रा को तहसील बनाने की मांग करते हुए प्रदर्शन किया जिसके बाद वैपारियों ने प्रदर्शन करते हुए कहा कि अगर चर्रा को तहसील नहीं बनाया गया तो वांदोलन करने पर मजबूर हो रंगने खर्रा वो सबस्क्राइनियर इनोTH दहां कि एिट सबस्क्राइन अग्यों डी सिंहा। जो ओधिश्यक के मांधियम से मानीम उखिमिन्तिर जीन को रहें नहीं प्रिष्ड करदूँ sweetie जैलतियम साथ को देआ है और बजार तैसीर चर्णा बनाने के लच्छ में हमने बंद किया है और हम चाहते हैं हमारी पूरी जंता चाहती है हमारे पूरे और पास के सभी कास्तकार और बजार के व्यापाई लोग सभी गिते हुए है और समने मांग की हैं कि हमारी छर्णा को तैसिर बनाया जा और हमने एश्डियन साब को इसी बारे में खबर श्रावस्ती से चौसवाट टीम के हाथ बड़ी सफलता लगी फिंगर प्रिंट का क्लोन बनाकर पैसा उड़ाने वाले दो आरोपियों को गिरिफतार किया गया आरोपी फर्जी दस्तावेज और आईडी बनाकर रहाक सेवा केदर का संचालन करते थे बतादे पलिस ने आरोपियों के पास से तीन मुबाइल फोन तीन हार्ड डिस्क बरामत कि अधिरा चेत्र के दो ब्रतिमों द्वारा इस पर अभ्योग पंजी कृत करते प्राइम ब्रांच को विवेचना दिए थी प्राइम ब्रांच ने टेक्निनालाजी का उप्योग करते हुए कि कबर संबल से हैं जो बारत जून को एक युवक का शौ मिला और पास ही एक बाइक पड़ी जिसमें हत्या से जादा दुरघटना की आशंग का नजर आ रही थी पूरे मामले का खुलासा करते हुए एस्पी ने बताया युवक के पिता का कहना है कि रविंदर अपने छोटे भाई की पत्नी पर बुरी नजर रखता था जिसके बाद उसे हम रोहा के दो सुपारी किलर से दो लाक में अपने बड़े लड़के के हत्या का सौधा कर दिया थाना एचोड़ा कंबो के अंतरगत मडावली रसूलपूर रोड पर पुलिया के नीचे एक युवक जिसका नाम रवींदर है इसका शब बरामद हुआ था पास में इसकी मोटर साइकल मिली थी परतम दृष्टिया जो एक्सिडेंट का मामला प्रतीत हो रहा था बाद में जब इसमें गहनता से शानमीन की गई तो इसमें आज छे लोगों को गरतार किया गया है जिनके नाम विजय जो इस मृतक का पिता है गजैंदर जो इसका भाई है धरमपाल नेतराम नारायन और राजी इस तरह से ही अमिठी में एक महिला सपाही रेनू सिंग चोहान ने सराहनी अकार किया और महिला की चोरी हुई सोने की चेन को महिला को वापस दिलवाए मंदिर पर हुए एक कारेक्राम के दौरान चेन स्नैचिंग की घटना हुई थी खबर संबल से है जोहां तीन दिन से लापता छे साल का शव मक्का के खेत में मिला शव मिलने से छेतर में संसनी फैल गई सूचना मिलने यह मौके पर पहुझी पलिस से शव को कबजे मिले कर पोस्ट मॉटम के लिए भीज दिया थाना कोतवाली संबल के अंतरगत ग्राम सहरिया अबदाल नगर में एक बच्चा जिसका नाम जुनैद है उम्मर लगवे 5-6 वर्ष है इसका शव मक्के के खेत में बरामद हुआ है जिसके शव को प्रसम दृष्टिया जानवरों दारा नोचा जाना प्रतीत हो रहा है इस इसका ये शव मिला है इसके पूरा परिक्षन किया जा रहा है प्रतीक पहली उपर जांच की जा रही है प्रत्म दृष्टिया ये जंगली जानवरों दौरा हमले का शिकार होना प्रतीत हो रहा है आगे इसकी गया खबर अमेटी से है जहां पैदल घर जा रहा है दो युवा का पीछे से आ रही तेज रफतार बाइक ने टकर मार दी जिसके बाद युवा गंभी रूप से गायल हो गया आनवर फानन में दोनों गायलों को इलाज के लिए इस्पिताल पहुचा आगया जहां दोनों गायल कायला चल रहा है तकी खास खबरों इतना ही देश दुनिया के अरताज तरीन खबरों के लिए देखते रहे हैं प्राइम टीविए आप देख रहे हैं प्राइम टीविए सच साहस सरोकार लाख देख